हलो दोस्त रेलवे लाइब यूटूब चैनल पे आपका स्वागत है हलो दोस्त एक बहुत बड़ा अपडेट आरार्बी एलपी परिच्छा टेकनिशियन से लिए जिसमें आरार्बी मुंबई का सेंटर रेलवे एसी आर और साथ में आपका डबलू आर इसका कटअप डिकलियर हो गया है फाइनल पैनल के लिए ये एलपी फाइनल और टेकनिशियन फाइनल पीसीम भी और आईटी आई भी साथ में PWD का अलग है Normal Community का अलग है और आपका एक Service Man का अलग Cut Up पजारी है इसके अंसार से अगर देखेंगे तो PCM Technician में Tele Communication Department में चार नंबर Cut Up कम हुआ है लोग काते हैं कि Tele Communication PCM में कम नहीं होता तो दोस्त ये Post और Number of Ability, Post और कितने Candidate है उस पे भी Depend करता है तो चार नंबर इस हिसाब से तो PCM में बहुत जादा है तो इसको देखने के लिए Website पे चलेंगे जो अभी अभी Update Show हो रहा है तो ये RRB Mumbai है जिस पे आप Open करेंगे Open करते ही आपको यहाँ पे आएगा Community-wide Cut Up Mark इसको Open करेंगे तो एक एक करके आपको Final Pass Result आजाएगा और सारे Cut Up की आपकी पास Update आजाएगा तो यहाँ PWD का भी है और एक Service Man का है एक Service Man में बहुत सारे Post NEC ही गया है PWD में भी बहुत कम Candidate आए है वो देख लिया मैंने आप भी देख सकते हैं लेकिन अभी आप देखते हैं Normal Candidate का क्योंकि Maximum Candidate ECP करते हैं तो LP की Cut Up देखिए यहाँ से दिया हुआ है 70, 36, 56 और OBC की टर्म में 67 इसको अगर हम completion करना चाहेंगे तो हमें Cut Up कौन सी चाहिए था जो DB से पहले Cut Up आये था जिससे एक क्लियर हो जाएगा कि कितनी चेंज हुई है और यहाँ पे category बहुत सारा है इसलिए सभी category की बात करना पॉसिबल नहीं है Highlighted 2-4 देख लेते हैं क्या क्या है Cut Up तो मेरे पास ये Cut Up आल्लेडी मैं संभाल के आपके लिए रखा था कुछ लोगों ने बोला था कि Cut Up बढ़ जाएगा तो ये रखना बहुत ज़रूरी था तो ये Cut Up मेरे पास अल्लेडी है वेबसाइट पे भी मिल जाएगा थोड़ा सा नीचे के तरफ हस्क्रॉर करेंगे तो सबसे पहले LP से शुरुआत LP यहां Cut Up नीचे दिया हुआ था तो LP देखिए यहां पे है 1, 1, CR के लिए ACR के लिए और WR के लिए तीन अलग अलग कटक थे और वही तीन डिविजन में चार LP, Electrical और Mechanical दोनों है तो यहां देखिए सबसे पहले आप देखिएगा CR में Electrical का यहां पे 71 कटप गया था जो अभी के डेट बे 70.20 हो चुका है 65 गया था वो 63 हो चुका है 56 वाला 56 हो चुका है और 68 वाला 66 हो चुका है कटप कम उसी तरह 71 वाला देखिएगा तो यह 69 हो चुका है 64 वाला जो था 62 हो चुका है 58 वाला 56 हो चुका है और 68 वाला यहाँ पे 66 हो चुका है यानि एक से डेड़ नमबर या दो नमबर तक मैक्सिमम यहाँ आपको सिंटरल रेलवे में कम हुआ है उसके बाद अगर आप देखना चाहेंगे ACR में तो 70 वाला cut-up 69 हो चुका है यहाँ पे 63 वाला 61 हो चुका है 61 के बाद 69 है वो चुड़ दीएगा मैं केवल लेबरेज बता रहा हूँ 57 वाला 55 हो गया है और यहाँ पे 68 वाला 66 हो गया है 66.75 तो यहाँ भी cut-up कम है WR में देखेंगे मेकेनकेल वाला पोस्ट के लिए यहाँ पे 71 था वो 70.12 हो गया है 64 से 62.45 यहाँ पे 59 से 59 और यहाँ 68 से 66 यानि जितने भी LP की थी सब cut-up एक नमबर से लेके दो नमबर तक कम हुआ है सारी LP की cut-up कम हुई है तो क्या कहेंगे इसमें वेटिंग लिस्ट से लिया है अब दूसरी बात करते हैं टेली कॉम्निकेशन का टेली कॉम्निकेशन का कटैगरी नमबर आप जानते ही है 136 और शुरू आता है OBC की cut-up यहां देखिए UR की cut-up 88 है और जब final result आया है उसमें आप देख लिए कि कितनी cut-up कम हुई है तो ये cut-up 88 से भटके 84.96 हो गया है 84.96 जानी करीब करीब 4 नमबर थोड़ा कम 4 नमबर कम PCM में हुआ है खास करके जो PCM और ITI दोनों के लिए एलाऊ था लेकिन जिनरली इसमें PCM candidate थे उसके बाद दूसरी 76 point देखेंगे 76 ही था पहले भी 85 था यहां fraction में कम हुआ है 75 0.3 OBC का कम हुआ है इसमें 0.03 कम हुआ है बोल सकते हैं यहां पर चेहतर हुआ है उसके बाद मेन वाला देखेंगे central railway का 136 में तो 134 में देख लेते हैं signal में signal में देखेंगे यहां 84 था central railway का तो 136 नंबर का 84 था यह 83 नंबर हो चुका है 83.56 यह भी कम हुआ है यहां पर देखेंगे 76 से 75 हो चुका है 74 से यहां का दे अगले वाले जो अब आपका है 74 था पहले 76 था दो नंबर यहां कम हुआ है OBC में तिहत यहां पर देख सकते हैं 83 से 82 हुआ है यह भी कम हुआ है बाकी यह category जो नीचे वाले भी है सब में point fraction में minimum तो कम हुआ है क्योंकि यहां पर candidate की संख्या बहुत घना तो हमें थी इसलिए cut up करीब-करीब one point से लेके एक नंबर के बीच में सारा cut up कम हुआ है अब करके बात करेंगे एक welder का सबसे ज्यादा अच्चार चन कर सकते हैं कि result दिख रहा है इस पैनल में 83 point cut up welder में आप यहां से देखेंगे welder का EUR मैं देखूं एक बार कहां है वो पोस्ट जो सबसे ज्यादा दिख रहा है welder का category number 98 98 का इधर गया जी दोस्त 98 इधर है कि सो और 98 कि दर है इधर एक नहीं देख रहा है category number 98 एक बार आप में ला लूँ तो यहां से अगर 31 32 33 वहारे 59 88 98 में देखिए मिल राइट मेंशन विल्डर टर्नर यह वाला कटप है उसके अलावा एक कटप मैं बात करूंगा सबसे पहले जो इसमें वेकेंसी में दिख रहा है इसमें आपका टोटल टोटल देखेंगे मिल राइट में तो यह कितनी कटप गई थी सेम के सेम कटप उतर ग कि यह कटप कितनी गई है आप समझ सकते हैं क्या है 8271 जबकि ITI का 70 गया था तो यह कटप कितनी थी पहले भी आप मिला लेंगे 64 में अभी नया में क्या आ गया तो कटेगरी नंबर 64 में देखिए यह कटप सेम के सेम इतना जितना था 82.583 कंडिडेट का पहले भी था यहा एक कटेगरी देखेंगे जिसमेह क करके नबस देखेंगे के कोन कौ Azki है तो टेकpanze grade में भी बहुत सारे में ट्रेन लाइटिंग का 70.60 ट्रेनलाइटिंग वाला देख लेंगे यहां पर जो कटेगरी नमबर 50 है जो cut up अच्छा खासा LP से ज़्यादा गया था तो train lighting वाला 70 वाला आप देखेंगे category number 50, 50 तो category number 50, number 10 lighting same के same cut up यह repeat हुआ है और यहाँ पे देखेंगे same के same यह दो number कम हुआ है यहाँ पे एक number कम हुआ है एक number बढ़ा है यहाँ पे देखिए एक number बढ़ा है इसका candidate का तो anyc हो गया और सारे अलग-अलग condition देखेंगे तो यहाँ पे TRD में 62 देखिए पहले 62.83 था अब 62.11 हो गया यहाँ पे 50 था 50.26 same के same रहा यह 52 से 51 हो गया यह 62 से 61 हो गया यानि यहाँ पे सब में point से correction में कम हुआ है TRD में देखिएगा तो TRD में क्या condition बढ़ती है TRD 62,50 पहले 62 50,50 TRD कितने number है category number 51 51 में देखिए यहाँ पे 62 से 60 हो गया, यहाँ पे 50 से 49 हो गया, यहाँ 52 से 51 हो गया, यहाँ 62 से 60 हो गया, सब में कम हुए यानि cut up हर category के लिए कुछ न कुछ कम होर ही रहा है और कुछ लोग कर रहे अभी भी बढ़ेगा तो बढ़ने दीजिए, अगली vacancy भी आएगी लोग त्यारी करके जाएंगे और अच्छे number लाएंगे, अच्छी बात है बढ़ना भी चाहिए, और एक train lighting वाला category में धून देखिएगा तो यहाँ NAC मिलेगा welder की जितनी भी category है Black Smith की है, maximum NAC गया है देखिए, Carpenter Carpenter NAC maximum NAC, जो में candidate है जिसमें नहीं है, नहीं है डिलिक्ट, 74-50 cut-up कितना नंबर की थी, 31-30 नंबर की, 31-30, इसकी cut-up आप देखना चाहेंगे, आपका Diesel Electrical का, तो 74-50 कितना है सेम के सेम था, 74-50 711 DB से पहले भी यह सेम के सेम था, और अभी भी सेम है कोई change नहीं हुआ है, उसी तरह maximum category हो का cut-up ऐसा है कि या तो उसके आसपास है या नीचे है, किसी का generally बढ़ा नहीं है, और category number के हैं से आप से आगर देखें तो का सकते है, 155 number category, जो final मैं बात करने वाले हों, category number 155 ITI technician welder workshop में 83 cut-up गया है, हलाकि maximum पोटे इसकी वेने सी गया है और देख सकते है, कि ये candidate welder का यहां भी है, welder का यहां भी है, यहां 43 गया है, यहां 83 गया, दोनों के बीच में difference कितना है, पता है, 40 number का, यह ऐसा क्यों तो post priority बहुत important है दोस्त, ये candidate ने इसको post priority first डाला तो first वाला मिलेगा, second वाला नहीं मिलेगा, आप कहेंगे कि 83 से नीचे कोई candidate होगा क्या तो मैं बता रहा हूँ, नहीं होगा क्योंकि अगर रहता, तो इस वाले category में आ जाएगा, और इस वाले में नहीं मिलेगा उसको, क्योंकि यह maximum है, तो यहां post priority आपका score और आपके द्वारा exam में medical pass यह बहुत जरूरी है उसी के उनसार से post मिलती है और कुछ लोग कते हैं, DB पहले हुआ post बाद में लॉट हुआ तो यह सब को ही जानता है कि DB में अगर एक-एक post की cut-up दिया हुआ है, तो बीना post लॉट करने हुए एक cut-up नहीं जारी होता, यह ध्यान देने वाली बात है, simple सी बात है तो यह declare result के हिसाब से आप देख सकते हैं, और कुछ लोग कहेंगे कि बाकी वाला category का क्या रहा तो देखा देते हैं आपको एक serviceman का, एक serviceman का क्या हल है एक serviceman में देखिए, केवल UR में और OBC में candidate है ACST आपका पूरी खाली है Assistant Locopilot आपका Central Railway है, और ACR में कोई भी candidate qualify नहीं किया है, सारा post खाली है, not eligible है और उसके अलावा कह सकते है, technician में तो कहीं इका दुका candidate मिल जाएंगे, जैसे train lighting में यहाँ देखिए यहाँ देखिए, यहाँ देखिए बाकी सारे post NAC यानि NAC कहने के मतलब है कि वहाँ एक नए एक post जरूर उस category की थी, और सारी खाली चली गई है, जो post normal candidate को दिया गया है, यह vacancy table से देख सकते हैं, एक servicemen का अब बात करते हैं, PWD का कुछ लोग पुचेंगे, तो PWD का यह cut-up यहाँ पे है, जिसको आप अगर देखना चाहें, तो इसमें भी बहुत मेने सी, यानि यहाँ जितनी भी PWD की post थी, ध्यान दिजेगा एक भी candidate qualify नहीं किया है PWBD की all post क्या हो गया है vacant हो गया है और जो आगे forward होगी और यह next vacancy में include हो जाएगा, या कोई और department का vacancy आता है, उसमें include हो जाएगा, PWD की post किसी को नहीं दिया जाता है, तो यह clear हो गया हलाकि एक serviceman का भी rule है कि यह नहीं दिया जाएगा general condition में, लेकिन अगर कोई post eligible नहीं होता है तो RRB यह decision ले सकती है कि इसको दिया जाए और बाकी एक serviceman की वो post को अगर कहीं और adjust हो रहा है, वहाँ adjust कर दिया जाएगा यह ऐसा rule में बताया गया है Thank you, धन्यवाद